हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। वैसे तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ये पता लग ही चुका होगा कि 15 दिसंबर से चंडीगढ़ के गवर्नमेंट स्कूल्स में एग्ज़ाम्स स्टार्ट होने वाले हैं, लेकिन फिर भी आप लोग इस वीडियो को एक बार पूरा ज़रूर देखिएगा। हो सकता है कि आपको कुछ इम्पोर्टेंट बातें सुनने को मिलें। तो जैसा कि आप सबको पता है कि तीसरी क्लास से बारहवीं क्लास तक के स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम होने वाला है, लेकिन साथ में ये भी बताया गया है कि जो थर्ड क्लास से लेकर एट्थ क्लास तक के स्टूडेंट्स हैं उनके एग्ज़ाम्स सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन ही होंगे। और जो नाइन्थ से लेके प्लस टू क्लास तक के स्टूडेंट्स हैं उनको दो ऑप्शंस दिए गए हैं। दो ऑप्शंस कौन से हैं? वो ऑनलाइन भी है और offline भी है। और जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि offline अगर आपको एग्ज़ाम देना है तो आपके, आपको अपने पेरेंट्स का कंसेंट लेना होगा। मतलब एक फॉर्म मिलेगा आपको, वो फिल करके पेरेंट्स के सिग्नेचर करवा के वो स्कूल में शो करना होगा कि हाँ, हमें हमारे पेरेंट्स ने एग्ज़ाम देने के लिए अलाउ कर दिया है। अब बात ये आती है कि जो नाइन्थ क्लास से लेके प्लस टू क्लास तक के स्टूडेंट्स हैं उनको दो ऑप्शंस दिए गए हैं, तो स्टूडेंट्स कौन सा ऑप्शन चूज़ करें, ऑनलाइन वाला या फिर offline वाला। देखिए, अकॉर्डिंग टू मी, मेरे हिसाब से जो आ, क्लास टेन और क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट्स हैं, यानी कि जो जिन्होंने बोर्ड एग्ज़ाम्स दे रहे हैं अगले दो या तीन महीनों में, उन स्टूडेंट्स को offline एग्ज़ाम अटेम्प्ट करना चाहिए। इससे क्या होगा कि उनकी एक बार प्रैक्टिस हो जाएगी, क्योंकि पूरे के पूरे साल लगभग वो सारा कुछ ऑनलाइन ही होता रहा है। जैसे कि बहुत सारे टेस्ट उन्होंने अटेम्प्ट किए, वो सारे के सारे ऑनलाइन हुए। लेकिन इनमें प्रॉब्लम ये है कि वो ऑनलाइन टेस्ट वो उतनी सीरियसनेस तरीके से नहीं देते थे जैसा कि एग्ज़ाम उनको देना चाहिए था, या फिर टेस्ट जितना सीरियसली उनको अटेम्प्ट करना चाहिए था। तो लगभग पूरे के पूरे ईयर उनकी जो सिटिंग कैपेसिटी है कि मतलब सीरियसली दो घंटे ढाई घंटे बैठ के एग्ज़ाम को लिखना, ये वाली कैपेसिटी डेवलप हो नहीं पाई। ऐसा नहीं है कि उनको एक्सपीरियंस नहीं है, क्योंकि वो काफ़ी सालों से एग्ज़ाम्स देते आ रहे हैं, लेकिन फिर भी बीच में अगर गैप हो जाए या लिंक टूट जाए तो थोड़ा मुश्किल होता है। इसलिए उनको एज अ प्रैक्टिस एग्ज़ाम को offline ही अटेम्प्ट करना चाहिए, क्लास टेन और क्लास ट्वेल्व के जो स्टूडेंट्स हैं।
और बचे नाइन और इलेवन के, तो इन स्टूडेंट्स को जैसा ठीक लगे, जैसा अगर मतलब अगर वो ऑनलाइन देना चाहते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर उनके घर में मोबाइल्स वगैरह सही से अवेलेबल नहीं है या फिर एक ही मोबाइल है जिसके बहुत सारे यूज़र्स हैं, मान लो पापा को भी चाहिए, मम्मी को भी चाहिए, और अगर स्टूडेंट को नहीं मिल पाता है प्रॉपरली यूज़ करने के लिए तो वो offline वाला मोड चूज़ कर सकता है। बाकी जो सिलेबस वगैरह है वो सिलेबस आपके जो स्कूल टीचर्स हैं वो आपको बता देंगे। और साथ ही में एक बात और, अभी तक जो चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसकी वेबसाइट पर ऑफिशियली नोटिस या कोई नोटिफिकेशन अभी तक अपलोड नहीं किया गया है। बस ये न्यूज़ आ रही है, टीचर्स भी कह रहे हैं, मतलब उनको भी डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस इशू कर दिया गया है कि एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाने हैं और वो एग्ज़ाम्स कैसे होने चाहिए, सीबीएसई के जो लेटेस्ट पैटर्न है उनके हिसाब से होने चाहिए, ये सीबीएसई ने इनको कहा है। तो टीचर्स तो खैर अच्छा ही एग्ज़ाम क्वेश्चन पेपर आपके लिए अच्छा बनाएंगे, आपको बस उसको अच्छे से अटैम्प्ट करना है और अपनी प्रैक्टिस को मजबूत करना है ताकि आगे आने वाले जो बोर्ड एग्ज़ाम्स हैं, खास करके क्लास टेन और क्लास ट्वेल्व स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ मैं, तो उनके लिए अच्छा हो पाए। और रही बात रिज़ल्ट की, तो रिज़ल्ट जो है तीस दिसंबर को आएगा। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर कोई आपके मन में डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे अपना डाउट क्लियर ज़रूर कीजिएगा।